हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल RS NOTES पर। और आशा करता हूं दोस्तों आप सब स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों आपका Reet का एग्जाम होने जा रहा है, तो उसके लिए मैं आपके लिए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों Mock Test लेके आए हैं, जिसमें आपको बाल मनोविज्ञान और पर्यावरण अध्ययन के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों इस वीडियो में मिलेंगे। दोस्तों जो ये क्वेश्चन होंगे वो Level 1 के लिए होंगे। दोस्तों वीडियो अंत तक देखिएगा और बताइएगा आपने 60 में से जो है दोस्तों कितने जवाब आपके सही मिले, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा दोस्तों। तो आइए बाल मनोविज्ञान से शुरू करते हैं। तो पहला है, बाल मनोविज्ञान के अनुसार शिक्षा के क्षेत्र में मुख्य स्थान किसका है? बाल मनोविज्ञान के अनुसार शिक्षा के क्षेत्र में मुख्य स्थान किसका होता है दोस्तों? चार ऑप्शन है आपके पास। ये होता है दोस्तों, याद रखिए, बालक का। ऑप्शन सी दोस्तों इसका जवाब होगा। बाल मनोविज्ञान के अनुसार शिक्षा के क्षेत्र में मुख्य स्थान होता है बालक का दोस्तों। ठीक है, अगला, शरीर के आकार में वृद्धि होती है क्योंकि, क्यों होती है शरीर के आकार में वृद्धि? ये होती है दोस्तों ऑप्शन बी, शारीरिक और गत्यात्मक विकास के कारण। ऑप्शन बी दोस्तों इसका जवाब होगा। ठीक है, अगला देखिए कि स्किजोइड वर्ग में किस प्रकार के बालक आते हैं? स्किजोइड वर्ग में जो है दोस्तों किस प्रकार के बालक जो है आते हैं? तो ये आते हैं दोस्तों उपरोक्त में से कोई नहीं। स्किजोइड जो वर्ग होता है दोस्तों उसके अंतर्गत जो है शारीरिक रूप से अपंग बालकों को सम्मिलित किया जाता है। तो और ए बी सी में से कौन सा भी ऑप्शन उनमें से नहीं होगा, तो डी ऑप्शन इसका जो होगा दोस्तों उपरोक्त में से कोई नहीं। ठीक है, अगला देखिए, अनुवांशिकता की इकाई क्या है? मोस्ट इंपोर्टेंट दोस्तों, अनुवांशिकता की इकाई क्या है? तो अनुवांशिकता की इकाई है दोस्तों, याद रखिए जीन। ऑप्शन बी दोस्तों इसका जवाब होगा। ठीक है, हर एक क्वेश्चन महत्वपूर्ण होगा दोस्तों, आप एक भी क्वेश्चन जो है मिस मत कीजिएगा। अगला, शारीरिक विकास का क्षेत्र कौन सा है? शारीरिक विकास का क्षेत्र कौन सा है दोस्तों? तो ये है दोस्तों स्नायुमंडल। ऑप्शन बी दोस्तों इसका जवाब होगा। शारीरिक विकास का क्षेत्र है स्नायुमंडल।
अगला देखिए, सामान्य पुरुष में एक्स वाई गुणसूत्र होते हैं, जबकि सामान्य महिला में कौन से गुणसूत्र होते हैं दोस्तों? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आसान क्वेश्चन है। तो सामान्य महिला में होते हैं दोस्तों एक्स एक्स गुणसूत्र। ऑप्शन है दोस्तों ए इसका जवाब होगा। ठीक है, चलते हैं अगले पर। शिक्षा शास्त्र का वह प्रकार जिसमें विशिष्ट शिक्षा की आवश्यकता होती है कौन सा है? तो वह है दोस्तों विकलांग व्यक्तियों को दी जाती है जो। ऑप्शन बी दोस्तों इसका जवाब होगा। शिक्षा शास्त्र का वह प्रकार जिसमें विशिष्ट शिक्षा जो है विकलांग व्यक्तियों को दी जाती है, ऑप्शन बी दोस्तों इसका जवाब होगा। ठीक है, अगला देखिए कि खालिस्तान को एक अभिप्रेरित शिक्षण का संकेतक माना जाता है, किसको माना जाता है दोस्तों? तो ये माना जाता है दोस्तों, याद रखिए, विद्यार्थियों के द्वारा प्रश्न पूछने को जो है एक अभिप्रेरित शिक्षण का संकेतक माना जाता है। ऑप्शन सी दोस्तों। चलते हैं अगले पर कि ब्रेल लिपि एवं टैप रिकॉर्डिंग किसके लिए शैक्षिक प्रावधान के रूप में प्रयुक्त किए जा सकते हैं? ब्रेल लिपि एवं टेप रिकॉर्डिंग जो है किसके लिए शैक्षिक प्रावधान के रूप में प्रयुक्त किए जा सकते हैं? तो ये किए जा सकते हैं दोस्तों, याद रखिए, दृष्टिबाधित विद्यार्थियों के लिए। ऑप्शन बी दोस्तों इसका जवाब होगा। ठीक है, चलते हैं अगले पर कि अपनी कक्षा के बच्चों को उनकी अपनी अवधारणाओं को बदलने में आप किस प्रकार सहायता करेंगे? किस प्रकार से सहायता करेंगे दोस्तों? तो ये करेंगे ऑप्शन डी, अवधारणाओं के बारे में बच्चों को अपनी समझ को व्यक्त करने का अवसर देकर। ऑप्शन डी दोस्तों इसका जवाब होगा।
ठीक है, अगला देखिए, एनसीएफ 2005 के अनुसार गलतियाँ इस कारण महत्वपूर्ण होती हैं। किसके कारण? एनसीएफ 2005 के दोस्त अनुसार जो है दोस्तों वो यह बच्चे के विचार की अंतर्दृष्टि उपलब्ध कराती है तथा समाधानों को पहचानने में सहायता करती है। ऑप्शन सी इसका जवाब होगा दोस्तों। ठीक है, अगला एक जुड़वा भाइयों में से एक को सामाजिक आर्थिक रूप से धनाढ्य परिवार द्वारा गोद लिया जाता है और दूसरे को एक निर्धन परिवार द्वारा। एक वर्ष के बाद उनके बुद्धि लब्धांक के बारे में निम्नलिखित में से क्या अवलोकित होने की सर्वाधिक संभावना है? तो क्या अवलोकित होने की संभावना है दोस्तों उनमें? ये संभावना होगी ऑप्शन बी, सामाजिक आर्थिक स्तर बुद्धि लब्धांक को प्रभावित नहीं करता है। कोई भी संभावना नहीं होगी दोस्तों उनमें, क्योंकि जो सामाजिक आर्थिक स्तर है किसी भी बच्चे की बुद्धि लब्धांक को प्रभावित नहीं करता है। ऑप्शन बी इसका जवाब होगा। ठीक है, अगला, सीखने की तत्परता खालिस्तान की ओर संकेत करती है। किसकी ओर संकेत करती है दोस्तों सीखने की तत्परता? ये संकेत करती है दोस्तों सीखने के सात्यात्मक में शिक्षार्थियों के वर्तमान संज्ञानात्मक स्तर की ओर। ऑप्शन सी दोस्तों इसका जवाब होगा। ठीक है, अगला, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के अनुसार विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को पढ़ाना चाहिए। बच्चों को कैसे पढ़ना चाहिए दोस्तों? बच्चों को दोस्तों पढ़ना चाहिए समावेशी शिक्षा व्यवस्था में, इस प्रावधान के साथ कि उनकी व्यक्तिगत आवश्यकताओं की पूर्ति की जा सके। ऑप्शन डी दोस्तों इसका जवाब होगा। ठीक है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 यह उपलब्ध कराता है कि विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को उनकी आवश्यकता के अनुसार ऐसी शिक्षा प्रदान की जाए ताकि वे अपना संपूर्ण विकास करते हुए समावेशी शिक्षा के लक्ष्यों को प्राप्त करने में अपना योगदान दे सकें दोस्तों। ठीक है, अगला देखिए कि मैस्लो के विप्रेरणा सिद्धांत को क्या कहा जाता है। मोस्ट इंपोर्टेंट है दोस्तों, मैस्लो के विप्रेरणा सिद्धांत को क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाता है दोस्तों, याद रखिए, आवश्यकता का सिद्धांत। ऑप्शन ए दोस्तों इसका जवाब होगा। ठीक है, अगला है शैक्षिक अनुसंधान में किस प्रकार के सांख्यिकीय आंकड़े उपयोग किए जाते हैं? तो ये किए जाते हैं दोस्तों वर्णनात्मक सांख्यिकी विश्लेषण और अनुरेखण सांख्यिकी विश्लेषण, दोनों ही प्रकार के जो है शैक्षिक अनुसंधान में सांख्यिकी आंकड़े उपयोग किए जाते हैं। तो उपरोक्त दोनों इसका जवाब होगा दोस्तों ऑप्शन सी। ठीक है, अगला, सीखे हुए एक नई स्थिति में समस्या समाधान हेतु अपने पिछले ज्ञान का प्रयोग करते हुए प्रयोग कर पाने की क्षमता को क्या कहलाती है? सीखे हुए एक नई स्थिति में समस्या समाधान हेतु अपने पिछले ज्ञान का प्रयोग करते हुए प्रयोग कर पाने की क्षमता कहलाती है दोस्तों अनुप्रयोग। ऑप्शन सी दोस्तों इसका जवाब होगा। ठीक है, अगला एक संतुलित व्यक्तित्व वह है जिसमें जिसमें जो है इदम एवं परम अहम के बीच संतुलन स्थापित किया जाता है। ऑप्शन ए दोस्तों इसका जवाब होगा। मोस्ट इंपोर्टेंट दोस्तों, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है ये। ठीक है, अगला देखिए कि मैडम चाय खाती है, वाक्य क्या है? मैडम चाय खाती है वाक्य जो है दोस्तों वो ये है, वाक्य विनाश की दृष्टि से तो सही है लेकिन अर्थ विज्ञान की दृष्टि से गलत है। मैडम चाय पीती है न कि खाती है दोस्तों। ठीक है, ऑप्शन सी इसका जवाब होगा। अगला देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी शिक्षण अधिगम के लिए एक प्रभावशाली शिक्षण प्रणाली नहीं है? तो कौन सी नहीं है दोस्तों? ये नहीं है ऑप्शन सी, दिए गए ज्ञान को दोहराने पर ध्यान केंद्रित करना। ऑप्शन सी इसका जवाब होगा दोस्तों।
अगला देखते हैं कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2006 2009 ने छः वर्ष से चौदह वर्ष आयु के विद्यालय कभी न गए अथवा विद्यालय शिक्षा अधूरी छोड़ने वाले बच्चों को शिक्षा की मुख्य धारा से जोड़ने हेतु क्या किया गया है? ये किया गया है दोस्तों कि विशेष प्रशिक्षण लागू करने पर जोर दिया गया है। ऑप्शन बी इसका जवाब होगा दोस्तों। ठीक है, अगला एक बालक पहले पूरे हाथ का, फिर उंगलियों को तथा फिर हाथ और उंगलियों को एक साथ चलाना सीखता है। यह उदाहरण वृद्धि और विकास के किस सिद्धांत को दर्शाता है? तो किसको दर्शाता है दोस्तों? ये दर्शाता है एकीकरण के सिद्धांत को, ऑप्शन बी दोस्तों। ठीक है, अगला है कि घोड़े की तस्वीर एक क्या है? घोड़े की तस्वीर क्या है दोस्तों? तो घोड़े की तस्वीर जो है दोस्तों एक प्रतीकात्मक उद्दीपक है। ऑप्शन ए दोस्तों इसका जवाब होगा। चलते हैं अगले पर कि आउट ऑफ द बॉक्स चिंतन किससे संबंधित है? मोस्ट इंपोर्टेंट है दोस्तों, आउट ऑफ द बॉक्स चिंतन किससे संबंधित है? तो ये संबंधित है दोस्तों, याद रखिए अपसारी चिंतन से। ऑप्शन सी इसका जवाब होगा दोस्तों। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर कि छिपी हुई वस्तुएं ढूंढ निकालना इस बात का संकेत है कि शिशु निम्नलिखित में से किस संज्ञानात्मक कार्य में दक्षता प्राप्त करने लगा है। ये करने लगा है दोस्तों ऑप्शन बी वस्तु स्थायित्व पर। ऑप्शन बी इसका जवाब होगा दोस्तों। ठीक है, अगला देखिए कि शिक्षण की प्रक्रिया में एक शिक्षक को हमेशा निम्न के लिए कोशिश करनी चाहिए। किसके लिए कोशिश करनी चाहिए शिक्षक को? तो ये करनी चाहिए दोस्तों उचित प्रतिपुष्टि यानी फीडबैक और प्रबलन देने की। ऑप्शन डी इसका जवाब होगा दोस्तों। ठीक है, अगला, शिक्षण की खेल विधि किसकी शिक्षा की स्कीम में जोर देती है? किस प्रकार की शिक्षा की स्कीम में जोर देती है दोस्तों शिक्षण की खेल विधि जो है? ये जोर देती है दोस्तों प्रकृतिवादी पर। ऑप्शन ए इसका जवाब होगा दोस्तों। ठीक है, अगला है कि मानसिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं? मानसिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक हैं दोस्तों ये हैं वंशानुक्रम, परिवार का वातावरण और परिवार की सामाजिक स्थिति। तीनों ही दोस्तों मानसिक विकास को प्रभावित करने वाले कारक हैं। तो ऑप्शन डी इसका जवाब होगा दोस्तों, उपरोक्त सभी। ठीक है, अगला देखिए कि गर्भधारण से शिशु के जन्म की अवधि की को क्या कहते हैं? गर्भधारण से शिशु के जन्म की अवधि को कहते हैं दोस्तों, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आसान क्वेश्चन है, प्रसव पूर्व काल इसे कहते हैं दोस्तों, ऑप्शन सी। ठीक है, इसकी अवधि जो है दोस्तों लगभग 280 दिन यानी कि 9 महीने 10 दिन की होती है, याद रखिए। अगला देखिए कि बालक का प्रारंभिक विकास मुख्यतः किस पर निर्भर है? बालक का जो प्रारंभिक विकास है दोस्तों वो किस पर निर्भर होता है? तो ये होता है दोस्तों माता पिता पर। ऑप्शन बी दोस्तों इसका जवाब होगा, जो बालक का प्रारंभिक विकास होता है वो माता पिता पर निर्भर करता है, याद रखिए। ठीक है दोस्तों, अगला देखिए, अब आते हैं दोस्तों पर्यावरण अध्ययन के प्रश्नों पर। पहला होगा इसका, पहला देखिए, कक्षा पाँच की शिक्षिका एक एल्यूमिनियम फाइल लेती है और पानी में डाल देती है एवं दिखाती है कि वह ऊपर तैरता है। फिर वह फाइल को मरोड़कर जोर से दबाती है, निचोड़ती है और फिर से पानी में डालती है तथा शिक्षार्थियों को दिखाती है, वह डूब जाता है। बाद में यह शिक्षार्थियों को यह सोचने और कारण देने के लिए कहती है कि ऐसा क्यों हुआ। इस प्रश्न का उत्तर देने में निम्नलिखित में से कौन से प्रक्रमण जो हैं कौशल का प्रयोग किया जाएगा? कौन से कौशल का प्रयोग किया जाएगा दोस्तों? तो ये किया जाएगा दोस्तों परिकल्पना कौशल का। ऑप्शन डी इसका जवाब होगा दोस्तों। ठीक है, अगला, पर्यावरण अध्ययन के शिक्षा शास्त्र के संदर्भ में सिवाय किसके अगर लिखित सभी वांछनीय अभ्यास हैं? तो कौन कौन से अभ्यास हैं दोस्तों ये? ये हैं दोस्तों ऑप्शन बी, वास्तविक अवलोकन के स्थान पर पाठ्य पुस्तकीय ज्ञान की श्रेष्ठता को स्वीकार करने में। ऑप्शन बी इसका जवाब होगा दोस्तों। ठीक है, अगला देखते हैं कि मैं कक्षा चार के शिक्षक हैं, वे वृक्ष संरक्षण की अवधारणा पर शिक्षार्थियों को संवेदनशील बनाने के लिए योजना बनाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी गतिविधि इस उद्देश्य के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होगी? तो कौन सी गतिविधि होगी दोस्तों? यह होगी ऑप्शन ए, एक पौधे को अपनाने और उसका पोषण करने के लिए प्रत्येक शिक्षार्थी को भी प्रेरित करना, यानी कि एक बच्चा एक पेड़ पौधा लगाए। ऑप्शन ए इसका जवाब होगा दोस्तों। ठीक है, अगला देखते हैं कि पर्यावरण अध्ययन में बच्चे शिल्पकला और चित्रकला को समूह में सीखना विशेष रूप से पसंद करते हैं, क्योंकि ऐसा क्यों करते हैं दोस्तों? वो क्यों करते हैं दोस्तों बताइए? क्योंकि जो है यह सहपाठी अधिगम को बढ़ावा देता है, ठीक है, यह सामाजिक अधिगम को बेहतर बनाता है, और यह जब बच्चों की सृजनात्मकता की प्रशंसा की जाती है तो वह खुश होते हैं, वह उसके प्रति प्रेरित भी होते हैं। ए बी सी दोनों ठीक, तीनों ठीक होंगे दोस्तों। फोर्थ है यह कक्षा में अनुशासन को बढ़ाता है, अनुशासन को नहीं बढ़ाता है दोस्तों, ऑप्शन डी इसमें गलत कथन है। तो ऑप्शन ए बी सी और सही दोस्तों इसके कथन होंगे। तो ऑप्शन कौन सा जवाब सही होगा इसका? Option B A B C दोस्तों। ठीक है, चलते हैं अगले पर कि प्राथमिक कक्षाओं में शिक्षार्थियों के पास अनेक प्रकरणों में अनेक वैकल्पिक अवधारणाएं होती हैं, जैसे सजीव, निर्जीव, जलचक्र, पौधे आदि। इन वैकल्पिक अवधारणाओं के स्रोत हो, कौन से हो सकते हैं? तो कौन से हो सकते हैं दोस्तों इसके स्रोत जो हैं ऑप्शन देख लेते हैं। तो ये हो सकते हैं दोस्तों, परिवार एवं समुदाय हो सकता है, पाठ्य पुस्तकें और अन्य पुस्तकें, शिक्षक और कहानी व कविताएं, चारों चीज़ें हो सकती हैं दोस्तों। तो option A A B C D इसका जवाब होगा। सही विकल्प चुनना था, चारों ही दोस्तों ये हो सकते हैं।
ठीक है, अगला देखिए कि कांच के जार तथा बोतलों का उनमें अचार भरने से पूर्व सूर्य की धूप में अच्छी तरह सुखाया जाता है। ऐसा क्यों किया जाता है? ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि इससे जो है नमी को पूर्णतः हटाने के लिए ऐसा किया जाता है दोस्तों। जो कांच के जार होते हैं उनमें से नमी को पूर्णतः हटाने के लिए धूप में उनको रखा जाता है। तो ऑप्शन बी इसका जवाब होगा दोस्तों। ठीक है, अगला, रेनू की दादी उसे एक सूखा कुआँ दिखाते हुए बताती है कि पंद्रह से बीस वर्ष पहले कुएँ में पानी था, लेकिन अब यह पूर्णतः सूख गया है। कुएँ में पानी सूखने का क्या कारण हो सकता है? तो कुएँ में से पानी सूखने का दोस्तों क्या कारण हो सकता है बताइए। आपके सामने चार ऑप्शंस हैं। पहला है पेड़ों, कुएँ तथा उनके आसपास के स्थान की मिट्टी को अब सीमेंट से ढक दिया गया है। ये भी बात बिल्कुल सही है दोस्तों, सीमेंट से ढक दिया गया है। आसपास के इलाके में बहुत सारे बोरिंग पंप लग गए हैं, इसके कारण भी जो दोस्तों सूखना लग गया है। दूसरा भी ठीक होगा। तीसरा, प्रत्येक व्यक्ति के घर में अब नल होने के कारण कोई भी कुएँ का प्रयोग नहीं करता है। तो दोनों ये कथन जो है दोस्तों असत्य है। ए और बी इसका कथन सत्य है दोस्तों। तो ऑप्शन ए बी इसका जवाब होगा। ए बी देखिए कहाँ पर है, ए बी है दोस्तों ऑप्शन डी में। तो ऑप्शन डी इसका जवाब होगा दोस्तों, ऑप्शन डी ए बी। ठीक है, चलते हैं अगले पर कि प्राथमिक कक्षा में पर्यावरण अध्ययन को सिखाने सीखने में कहानियाँ एक महत्वपूर्ण पहलू हैं। पर्यावरण अध्ययन के कक्षा कक्ष में कहानी सुनाने को शिक्षण कौशल के रूप में सम्मिलित करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा सबसे कम उपयुक्त कारण है? सबसे कम उपयुक्त कारण हमें बताना है दोस्तों। ऑप्शन देख लेते हैं। सबसे कम उपयुक्त कारण होगा दोस्तों इसका ऑप्शन सी कि कहानियाँ पर्यावरण अध्ययन अवधारणाओं से संबंध जोड़ने के लिए संदर्भ उपलब्ध कराती हैं दोस्तों। ऑप्शन सी इसका जवाब होगा दोस्तों। ठीक है, अगला, रेगिस्तानी ओक एक पेड़ का नाम है जिसकी जड़ें उस गहराई तक जमीन में भीतर आती हैं जब तक कि पानी तक न पहुंच जाएं। इस पेड़ की जड़ों की गहराई इस पेड़ की ऊंचाई से लगभग तीस गुनी होती है। यह पेड़ कहाँ पर पाया जाता है दोस्तों? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, निशान लगा लीजिए इस प्रश्न पे। तो ये पाया जाता है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया में। ऑप्शन बी दोस्तों इसका जवाब होगा।
ठीक है, और इसका अगर वैज्ञानिक नाम पूछ लें तो इसका नाम है दोस्तों एलोकेसोरिना डिस्क्लेना। ठीक है दोस्तों, एलोकेसोरिना डिस्क्लेना इसका वैज्ञानिक नाम है अगर पूछ लेते हैं। और ये पेड़ पाया जाता है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया में। हाँ ठीक है दोस्तों, अगला देखिए कि इस दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर का पता किसने लगाया था? नया क्वेश्चन है दोस्तों, माउंट एवरेस्ट का पता किसने लगाया था कि ये सबसे दुनिया की सबसे ऊंची चोटी किसने बताया था? तो ये बताया था दोस्तों सर जॉर्ज एवरेस्ट ने। ऑप्शन डी इसका जवाब होगा दोस्तों। ठीक है, और इन्हीं के नाम पर इसे माउंट एवरेस्ट कहा जाता है। अगला देखिए कि कांसा या ब्रांज जो है दो धातुओं का मिश्रण है। दो धातुएं कौन सी हैं? तो ये हैं दोस्तों तांबा और टीन। तांबा और टीन को मिलाकर जो है कांसा के निर्माण किया जाता है दोस्तों। अगला देखते हैं कि कुछ पक्षी हमारी तुलना में चार गुनी अधिक दूरी तक देख सकते हैं। ये पक्षी कौन से हैं? तो ये पक्षी हैं दोस्तों चील, बाज और गिद्ध। ऑप्शन बी इसका जवाब होगा दोस्तों। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, चलते हैं अगले पर कि शालिनी कक्षा पाँच के विद्यार्थियों को पोषण पर आधारित प्रकरण से परिचित कराना चाहती है। उन्हें क्या देना चाहती है? वो उन्हें जो है दोस्तों शिक्षार्थियों से कहना चाहिए कि वे अपने अपने टिफिन बॉक्स खोलें, उसके तत्वों का अवलोकन करें और उसके बाद उन्हें व्याख्या करनी चाहिए। पोषण पर आधारित परिचित कराना चाहती है दोस्तों शालिनी, तो ऑप्शन सी इसका जवाब होगा दोस्तों कि अपने टिफिन बॉक्स खोलें और उनमें जो जो चीज़ें दे रखी हैं उनकी अवलोकन करें और उनकी व्याख्या करें। ठीक है, अगला जीव जंतुओं पर आधारित पाठ को पढ़ाने के बाद शीतल कक्षा चार के शिक्षार्थियों के लिए चिड़ियाघर के भ्रमण का आयोजन करती है। यह किस में शिक्षार्थियों की मदद करेगा? किस बात में मदद करेगा दोस्तों? ये ये मदद करेगा कक्षा कक्षीय अधिगम को वास्तविक जीवन की परिस्थितियों के साथ जोड़ने में। ऑप्शन बी दोस्तों इसका जवाब होगा। ठीक है, अगला, ओखला हेडवर्क्स दिल्ली में जो जो से निकली निकाली गई गुड़गांव नहर, अब यमुना लिंक परियोजना है दोस्तों, लिंक परियोजना से राज्य के किन क्षेत्रों में सिंचाई हेतु जल उपलब्ध होता है? ओखला हेडवर्क्स से निकाली गई गुड़गांव नहर से राज्य के किन क्षेत्रों में सिंचाई हेतु जल उपलब्ध होता है दोस्तों? तो राजस्थान राज्य में दोस्तों ये उपलब्ध होता है भरतपुर में। ऑप्शन बी दोस्तों इसका जवाब होगा। ठीक है, ओखला हेडवर्क्स से निकाली गई गुड़गांव नहर मथुरा, आगरा, भरतपुर, नूह, फरीदाबाद और पलवल को सिंचाई हेतु जल उपलब्ध कराती है। तो राजस्थान का जो है इसमें भरतपुर जिला आता है दोस्तों, ऑप्शन बी इसका जवाब होगा। ठीक है, अगला, निम्न में से कौन सा पर्यावरण की कक्षा में रूपात्मक आकलन का समुचित कार्य नहीं है? रूपात्मक आकलन का समुचित कार्य इनमें से कौन सा नहीं है दोस्तों, मैं वो बताना। तो ये नहीं है दोस्तों ऑप्शन सी कि जल प्रदूषण की हानियों के बारे में चर्चा करना, ऑप्शन सी इसका जवाब होगा दोस्तों। ठीक है, अगला देखिए कि निम्नलिखित पक्षियों में से कौन काफी हद तक अपनी गर्दन को पीछे तक घुमा सकता है? सबको पता होगा दोस्तों, ये घुमा सकता है उल्लू, आउल जिसे कहते हैं इंग्लिश में। ऑप्शन ए इसका जवाब होगा। ठीक है दोस्तों, अगला, ब्रेल लिपि में मोटे कागज पर उभरे हुए बिंदु बने होते हैं, यह लिपि किस पर आधारित होती है? यह लिपि जो है दोस्तों याद रखिए ऑप्शन ए छह बिंदुओं पर यह आधारित होती है दोस्तों, ऑप्शन ए इसका जवाब होगा। ठीक है, इसका आविष्कार जो है दोस्तों ब्रेल लिपि का 1821 में एक नेत्रहीन नेत्रहीन फ्रांसीसी लेखक लुई ब्रेल ने किया था दोस्तों, ये भी याद रखिए। ठीक है, अगला, वह सीमा जिसके बाहर तारे आंतरिक मृत्यु से ग्रसित होते हैं क्या कहलाती है? उस सीमा का नाम क्या है दोस्तों? तो ये दोस्तों चंद्रशेखर सीमा इसको कहते हैं, ऑप्शन ए इसका जवाब होगा।
अगला, कक्षा पाँच के शिक्षार्थियों में जिज्ञासा जागृत करने का निम्न में से सबसे प्रभावी तरीका कौन सा है? तो सबसे प्रभावी तरीका जो होगा दोस्तों वो होगा गहन जांच परक और कल्पना परक प्रश्न पूछना। ऑप्शन सी इसका जवाब होगा दोस्तों। ठीक है, अगला, हरप्रीत अपने शिक्षार्थियों को यह सुझाव देना चाहती है कि पर्यावरण संरक्षण के लिए किस प्रकार एक व्यक्ति सबसे अच्छे संभावित तरीके से अपना योगदान दे सकता है, उनका सबसे बेहतर सुझाव क्या हो सकता है? तो उनका सबसे बेहतर सुझाव जो हो सकता है दोस्तों वो होगा आने जाने के लिए सार्वजनिक साधनों का प्रयोग करना। ऑप्शन डी दोस्तों इसका जवाब होगा। ठीक है, अगला देखिए दोस्तों कि रश्मि को यह सिखाया जाता है कि वह प्रश्न पत्र बनाते समय निम्न चरणों का अनुपालन करे। तो हमें बताना है कि अनुपालन किए जाने वाले चरणों का सही क्रम कौन सा है। दोस्तों हमें चार जो है कथन दे रखे हैं, ठीक है, हमें इनको क्रम में लगाना है दोस्तों। तो देख लेते हैं कैसे आएगा। सबसे पहले आता है दोस्तों अनुपालन के लिए सही क्रम होगा, सबसे पहले आएगा रूपरेखा डिजाइन तैयार करना, ऑप्शन दूसरा इसका सबसे पहले आएगा दोस्तों। फिर आता है ब्लू प्रिंट तैयार करना, ऑप्शन फोर फिर आएगा दोस्तों। इसके बाद आएगा प्रश्न लिखना और अंत में आएगा दोस्तों प्रश्न पत्र को संपादन करना दोस्तों। यानी कि सबसे पहले रूपरेखा दो, दूसरा ऑप्शन आ गया दोस्तों ब्लू प्रिंट तैयार करना, चौथा ऑप्शन आ गया दोस्तों प्रश्न पत्र लिखना पहला और फिर तीसरा दोस्तों, यानी दो चार एक तीन दोस्तों इसका जवाब होगा। दो चार एक तीन कहाँ पर है दोस्तों? ये है ऑप्शन ए में, ऑप्शन ए दोस्तों इसका जवाब होगा। ठीक है, क्रम होगा इसका दो चार एक तीन। ठीक है, अगला है हाथियों के विषय में नीचे दिए गया कौन सा कथन सही है? हाथियों के विषय में दोस्तों ये है दोस्तों ये कि तीन महीने के हाथी के बच्चे का भार सामान्यतः लगभग दो क्विंटल होता है। ये बात बिल्कुल सही है दोस्तों, ऑप्शन ए।
ठीक है, अगला, यदि एक महीने के लिए बिजली न हो तो हमारा जीवन किस प्रभावित, किस प्रकार प्रभावित होगा, इस प्रश्न को पूछने का उद्देश्य क्या है? तो इसको पूछने का उद्देश्य कि दोस्तों शिक्षार्थियों के कल्पना परक और चिंतन परक कौशलों का विकास करना। ऑप्शन बी दोस्तों इसका जवाब होगा। ठीक है, अगला, बिहार राज्य के लोगों के लिए मधुमक्खी पालन शुरू करने की सबसे अच्छी अवधि कौन सी होती है? मोस्ट इंपोर्टेंट है दोस्तों, मधुमक्खी पालन में बिहार भारत का सबसे अग्रणी राज्य है और बिहार में जो है दोस्तों अक्टूबर से दिसंबर तक की अवधि में जो है मधुमक्खी पालन के लिए सबसे अच्छी मानी जाती है। तो ऑप्शन सी इसका जवाब होगा दोस्तों। ठीक है, अगला, कोई रेलगाड़ी गांधीग्राम से 16 जुलाई 2014 को प्रातः पाँच बजकर पंद्रह बजे स्टेशन पर छोड़कर 18 जुलाई 2014 को प्रातः चार बजकर पैंतालीस बजे नागरकोइल स्टेशन पर पहुंचती है। रेलगाड़ी द्वारा चली गई दूरी छब्बीस सौ उनचास किलोमीटर है। इस रेलगाड़ी की औसत चाल कितने किलोमीटर होगी दोस्तों? तो क्या दे रखा हमें, रेलगाड़ी की औसत चाल दे रखी कितनी, छप्पन किलोमीटर पर घंटा। ठीक है दोस्तों, इसका जवाब क्या होगा, ऑप्शन ए। कैसे आएगा दोस्तों, कुल लगने वाला समय है दोस्तों सैंतालीस पॉइंट पाँच जीरो, यानी कि जब हम दोनों को जोड़ेंगे इससे लेके इसका जो समय होगा, इसके बीच में जो समय होगा वो लगभग कितना होगा, सैंतालीस पॉइंट पाँच जीरो घंटा होगा। कुल दूरी है दोस्तों छब्बीस सौ उनचास किलोमीटर। चाल निकाल के निकालने का फॉर्मूला आपको पता है, दूरी बटे समय इसका जवाब होता है दोस्तों। तो छब्बीस सौ उनचास बटा सैंतालीस पॉइंट पाँच जीरो को जब सॉल्यूशन करेंगे तो आएगा दोस्तों पचपन पॉइंट सात छः घंटा। तो लगभग कितना हो गया, छप्पन किलोमीटर पर घंटा की स्पीड होगी दोस्तों। ऑप्शन ए इसका जवाब होगा। ठीक है दोस्तों, आया समझ में। अगला देखते हैं, खेजड़ी वृक्ष से एक क्वेश्चन पक्का आता है दोस्तों। देखिए खेजड़ी वृक्ष के बारे में सही कथनों को चुनिए। सही कथन हमने चुनने हैं दोस्तों। देखिए पहला है, यह वृक्ष मुख्यतः रेगिस्तानी क्षेत्रों में पाया जाता है, बिल्कुल ठीक है दोस्तों। इसे अधिक जल की आवश्यकता नहीं होती, ये भी ठीक है। और यह छायादार वृक्ष है जिसकी छाया में बच्चे खेलना पसंद करते हैं। दोस्तों एक दो तीन तीनों ही कथन जो है सही हैं दोस्तों। फोर्थ तक यह अपने तने में जल एकत्रित करता है और लोग पतले पाइप से जल को पीते हैं दोस्तों। ये कथन गलत है, ऑप्शन डी गलत है, एक दो तीन सही है दोस्तों। तो ऑप्शन कौन सा सही होगा इसका, ऑप्शन डी इसका जवाब होगा दोस्तों, एक दो और तीन।
ठीक है, अगला देखिए, यदि हम पक्षियों का अवलोकन करते हैं तो यह हम यह पाते हैं कि अधिकांश पक्षी अपनी गर्दन अत्यधिक हिलाते हैं। इसका कारण क्या है दोस्तों? इसका कारण है कि अधिकांश पक्षियों के नेत्र स्थिर होते हैं और घूम नहीं सकते हैं, इसलिए वो अपनी गर्दन अत्यधिक हिलाते हैं देखने के लिए। ऑप्शन ए इसका जवाब होगा। ठीक है, अगला, रीना आम पसंद करती है, वह इन्हें जाड़े के लिए संरक्षित करना चाहती है। निम्नलिखित में से कौन सा तरीका संरक्षण के लिए सर्वाधिक उपयुक्त है? आम को कैसे संरक्षित किया जा सकता है दोस्तों? ये किया जा सकता है अचार और आम पापड़ बनाकर। ऑप्शन ए इसका जवाब होगा। इससे जो है दोस्तों अचार और आम पापड़ बनाकर वह आमों को जो है संरक्षित कर सकती है, जिससे वो खराब नहीं होंगे और लंबे समय तक चल पाएंगे। और अंतिम दोस्तों कि केरल के निकटवर्ती राज्य कौन से हैं? तो केरल के निकटवर्ती राज्य हैं दोस्तों तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश। ऑप्शन ए इसका जवाब होगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों। ठीक है, तो लीजिए दोस्तों आपकी वीडियो होती है यहाँ पर कंप्लीट। और अंत में कमेंट करके जरूर बताएगा दोस्तों कि आपके कितने जवाब इनमें से सही मिले। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करके जरूर बता दीजिए और RS NOTES चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में नए और रोचक प्रश्नों के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।